दोस्तों Realme की तरफ से आपको Realme 9 series इतनी कमाल की देखने को मिलने वाली है, इतनी कमाल की देखने को मिलने वाली है।
किसी ने सोची नहीं होगी।
अब आप सोच रहे हो कि भाई ऐसा क्या मिलने वाला है Realme 9 series में, तो दोस्तों आप अगर ये वीडियो पूरा एंड तक देखोगे तो आप भी यही बोलोगे कि तो वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखना।
क्या बात है।
मैं आपको सारे स्पेसिफिकेशंस के बारे में बताने वाला हूँ और Realme 9 Pro और Realme 9 Pro Plus में आपको क्या कमाल देखने को मिलने वाला है ये भी बताऊंगा, तो वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखना। और वीडियो की तरफ चलने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, साथ ही बेल आइकन दबाकर ऑल पे कर दीजिए ताकि आपको सारे टेक रिलेटेड वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाएं। और अगर हम बात करें इन फ़ोन के डिज़ाइन की, तो आपको स्क्रीन पे डिज़ाइन दिखाई दे रहा होगा, ऐसा आपको डिज़ाइन देखने को मिलने वाला है जो कि एक अट्रैक्टिव डिज़ाइन दिखाई दे रहा है। और कैमरा मॉडल भी आप देख सकते हैं बहुत ही चेंज हो चुका है। और अगर हम बात करें इन फ़ोन्स के कलर ऑप्शन की, तो आपको 3 कलर ऑप्शन में ये देखने को मिलने वाला है, जिसमें आपको ब्लैक, ब्लू और ग्रीन कलर आपको देखने को मिलेंगे। और मैं आपको एक और बात बता दूं, फ़ोन में आपको कलर चेंजिंग बैक देखने को मिलेगी। अब कलर चेंजिंग बैक सुन के आप इस फ़ोन को Vivo V23 से कंपेयर मत करना, क्योंकि उसमें आपको ग्लास बैक देखने को मिल जाती है। इस फ़ोन में आपको प्लास्टिक बैक देखने को मिलती है और प्लास्टिक फ्रेम देखने को मिलती है। और इस फ़ोन में आपको 3.5 mm जैक भी देखने को मिल जाता है, जो कि ज़्यादातर फ़ोन्स में आपको देखने को नहीं मिलता है। और अगर हम बात करते हैं इन फ़ोन के डिस्प्ले के बारे में, तो आपको Realme 9 Pro में आपको देखने को मिलेगा 6.4 इंचेस का IPS LCD display देखने को मिलने वाला है। 120 Hz का आपको रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाएगा। और अगर हम बात करते हैं Realme 9 Pro Plus में, तो इसमें आपको 6.6 इंचेस की सुपर AMOLED display देखने को मिलने वाली है। ये जो है वो 90 Hz refresh rate के साथ में आएगा। और इस दोनों ही फ़ोन में आपको 1000 निट्स की पीक ब्राइटनेस देखने को मिल जाती है। अगर आप बाहर फ़ोन को लेके जाओगे तो आपकी जो डिस्प्ले वो क्लियर आपको दिखाई दे जाएगी, मतलब आपको सनलाइट में भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है डिस्प्ले के मामले में। और अगर हम बात करते हैं इन फ़ोन के कैमरास की, तो Realme 9 Pro में आपको देखने को मिलेगा 64 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, 8 मेगापिक्सल और 2 मेगापिक्सल का आपको इस तरह का ट्रिपल कैमरा सेटअप होने वाला है। और अगर हम बात करते हैं वीडियो रिकॉर्डिंग की, तो इसमें आप 4K 30 FPS और 1080p आप 60 FPS तक आराम से रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। और अगर हम बात करते हैं Realme 9 Pro Plus की, तो इसमें आपको 50 मेगापिक्सल का Sony IMX766 ये कैमरा आपको देखने को मिलने वाला है। ये जो कैमरा है ये फ्लेक्सी लेवल का कैमरा है, ये आपको देखने को मिलने वाला है। और इसी के साथ साथ इसमें आपको OIS देखने को मिलेगा, यानी कि आप कितना भी हिल डुल के वीडियोस बनाओ, आपकी जो वीडियो स्टेबल आने वाली है। और अगर आप फोटोज़ क्लिक करते हैं तो आपको कोई भी ब्लरी फोटो देखने को नहीं मिलेंगी, जो कि एक बढ़िया बात है। और इसमें भी आपको 8 + 2 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिल जाएंगे, यानी कि आपको दोनों ही फ़ोन में ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलते हैं। और फ्रंट की अगर हम बात करें तो 16 मेगापिक्सल का आपको फ्रंट कैमरा देखने को मिल जाएगा, जिससे आप अच्छी सेल्फी ले सकते हैं। और वीडियो की अगर हम बात करते हैं तो 1080p 60 FPS तक आप वीडियोज़ रिकॉर्डिंग कर सकते हैं फ्रंट कैमरे से, जो कि बहुत ही अच्छी बात है।
तो दोस्तों अभी हम बात करते हैं इन फ़ोन्स के प्रोसेसर के बारे में। तो Realme 9 Pro में आपको देखने को मिलेगा Snapdragon 695 देखने को मिलने वाला है। और अगर हम बात करते हैं Realme 9 Pro Plus की, इसमें आपको MediaTek Dimensity 920 देखने को मिलने वाला है। और ये जो दोनों ही प्रोसेसर है ये 5G processor है और दोनों ही जो प्रोसेसर है वो 6nm technology पे बेस्ड है, जो कि एक अच्छी बात है। और दोनों ही फ़ोन्स में आपको Android 12 देखने को मिलने वाला है और दोनों ही फ़ोन्स में आपको Realme 3.0 देखने को मिलने वाला है। और 6nm technology पे होने की वजह से आपकी बैटरी जो है वो कम कंज्यूम होने वाली है, यानी कि आपको बैटरी लाइफ भी ज़्यादा देखने को मिलने वाली है इन फ़ोन्स में। और अगर हम बात करते हैं इन फ़ोन्स की बैटरीज की, तो Realme 9 Pro में आपको देखने को मिलेगी 5000 mAh की बैटरी और 33 वाट का आपको चार्जर देखने को मिल जाएगा। और अगर हम बात करते हैं Realme 9 Pro Plus में, तो इसमें आपको 4500 mAh की बैटरी देखने को मिलेगी और इसमें आपको 60 वाट का चार्जर देखने को मिल जाएगा। तो NFC दोनों ही फ़ोन्स में आपको देखने को मिल जाएगा। सिंगल स्पीकर आपको Realme 9 Pro में देखने को मिलेगा और Realme 9 Pro Plus में आपको डुअल स्पीकर देखने को मिल जाएगा। Realme 9 Pro में आपको Z axis liner motor देखने को मिलेगी और Realme 9 Pro Plus में आपको X axis liner motor देखने को मिलने वाली है। दोनों ही फ़ोन में आपको Bluetooth 5.0 देखने को मिल जाएगा और Realme 9 Pro में आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट देखने को मिलेगा और Realme 9 Pro Plus में आपको अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट देखने को मिलने वाला है। और इन फ़ोन्स में आपको हार्ट रेट मॉनिटर्स भी देखने को मिलने वाला है, यानी कि आप अपनी हार्ट बीट्स भी चेक कर सकते हैं फिंगरप्रिंट पर रख के, जो कि एक अच्छी बात है। तो अगर हम बात करते हैं इन फ़ोन्स की प्राइस की, तो लीक्स के हिसाब से अगर मैं आपको बताऊं तो Realme 9 Pro में आपको देखने को मिलेगा 16,000 से 18,000 के बीच में और Realme 9 Pro Plus आपको जो है वो 18 से 20,000 के बीच में देखने को मिलने वाला है। अगर यही प्राइस पे अगर ये फ़ोन लॉन्च होते हैं तो ये जो है वो तूफान ला सकते हैं ये फ़ोन। और आपको क्या लगता है मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताना। और अगर हम बात करते हैं इन फ़ोन के लॉन्च डेट की, तो ये जो फ़ोन है ये आपको देखने को मिलने वाले हैं 16 तारीख को। 15 तारीख को ये ग्लोबली लॉन्च होने वाले हैं और 16 तारीख को ये अपने इंडिया में लॉन्च हो जाएंगे। तो आपको 16 तारीख को ये फ़ोन्स देखने को मिल जाएंगे। और अभी तक आप यहाँ रुके हो तो कमेंट करके ज़रूर से बताना आपको इस फ़ोन की स्पेसिफिकेशंस कैसी लगी और प्राइसिंग आपको कैसी लगी और आपके हिसाब से इस फ़ोन की प्राइसिंग क्या हो सकती है, मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताना। I hope guys आपको वीडियो पसंद आया। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ में। मुझसे अगर आप बात करना चाहते हैं तो आप मुझे INSTAGRAM पे फॉलो कर सकते हैं और अगर आप टेक्नोलॉजी में अप टू डेट रहना चाहते हैं तो आप मुझे TWITTER पे फॉलो कर सकते हैं। आपको TWITTER हैंडल भी दिखाई दे रहा होगा। और मैं आपको मिलूंगा किसी नई वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ में। जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।